हेलो दोस्तों, GSVAANI में आप सभी का स्वागत है। मैं आपका एजुकेटर शरद चंद्र पांडे। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हमारे चैनल पे दस हजार प्रश्नों की एक श्रृंखला चलाई जा रही है, एक टेस्ट सीरीज चलाया जा रहा है और उस टेस्ट सीरीज में आज हम चौथी वीडियो तक पहुंच आए हैं, यानी कि इससे पहले हमारी तीन वीडियो अपलोड की जा चुकी है और इस वीडियो में हम अव्यय और संज्ञा से संबंधित प्रश्नों को देखने वाले हैं। जो प्रश्न आने की जिनकी संभावना है और जो प्रश्न परीक्षाओं में आ चुके हैं उन सभी को इसमें शामिल करने का प्रयास किया गया है। अगर यह दस हजार प्रश्नों की श्रृंखला आप कर लेते हैं जिसमें दो तरह के प्रश्न शामिल होंगे, एक तो भाषा से संबंधित, भाषा का अर्थ हुआ भाषा विज्ञान से संबंधित, व्याकरण संबंधित सभी प्रश्न इसमें होंगे। इसके अलावा दूसरा भाग हमारा होगा साहित्य से संबंधित, ठीक है, दूसरा होगा साहित्य से संबंधित और साहित्य की विविध विधाओं से संबंधित प्रश्न शामिल किए जाएंगे। तो चलिए आज की इस वीडियो को प्रारंभ करते हैं। आप देख सकते हैं आज मैंने थोड़ा सा इसका पेज का कलर चेंज कर दिया है, थोड़ा सा डिजाइन करने का प्रयास किया है। आप कोई भी TGT PGT कहीं का दे रहे हैं, अगर hindi से दे रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए कारगर है। अगर आप केंद्रीय विद्यालय के TGT PGT दे रहे हैं, पीआरटी दे रहे हैं तो भी काम देगा। NVS की आप TGT PGT पीआरटी दे रहे हैं तो भी काम देगा। ctet एग्जाम में भी अगर आप बैठ रहे हैं, लैंग्वेज से बैठ रहे हैं, hindi आपकी लैंग्वेज है तो भी काम देगा। EMRS जो एकलव्य आवासीय विद्यालय होते हैं उनके लिए भी अगर आप दे रहे हैं एग्जाम तो वहां भी अगर hindi से प्रश्न आते हैं तो आएगा। सीयूईटी में भी hindi से अगर प्रश्न है तो यह आपके लिए कारगर होगा। इसके अलावा जहां भी hindi में व्याकरण से या साहित्य से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे तो यह हमारी टेस्ट सीरीज आपको काम देने वाली है। तो चलिए विलंब नहीं करते हैं, प्रारंभ करते हैं। उससे पहले एक बड़ा प्यारा सा कोट है, सभी को देख लेना चाहिए। इस कोट के संदर्भ में कुछ बातें हैं जो हम सबको जीवन में अपनानी चाहिए। जैसे इसमें पहले कह रहे हैं कि मेहनत करने से दरिद्रता नहीं आती, यानी कि किसी भी चीज के अभाव नहीं होगा आपकी जिंदगी में। अगर आप मेहनती हैं, अगर आप मेहनत करते हैं तो आपकी जिंदगी में अभाव जैसी चीजें शायद ही रहें। कभी-कभी होता है कि यह सापेक्षिक होता है कि आप अभाव किसे कहते हैं। जैसे मान लीजिए किसी व्यक्ति के पास मोटरसाइकिल भी नहीं है, ठीक है, और किसी व्यक्ति के पास मान लीजिए कि कार है। अब वह कार मान लीजिए कि जो है कोई छोटी मोटी कार है, अब वो चाहता है कि हम कोई बड़ी कार लें, बड़ी कार की ख्वाहिश रख रहा है। किसी व्यक्ति के पास साइकिल भी नहीं है और कोई व्यक्ति पास मोटरसाइकिल, आप सोच रहा है हम कार ले लें, तो इस तरह से सापेक्षिक होता है जो अभाव होता है। लेकिन मान के चलिए कि अगर आपके जीवन में आप में मेहनत करने की क्षमता है, अगर आप मेहनत से पीछे नहीं भागते हैं, तो एटलीस्ट इतना तो श्योर है कि आपके जीवन में किसी भी प्रकार की बुनियादी आवश्यकताओं की पूर्ति में बाधा नहीं आनी है। दूसरा कहना, धर्म करने से पाप नहीं होता, पाप नहीं रहता। अगर आप अपने मार्ग पर हैं, आपके जो सुझाए कर्तव्य हैं, जिस प्रकार के कर्तव्य आपके लिए विहित हैं, अगर आप उनको निरंतर कर रहे हैं, चाहे आप अगर एक शिक्षक हैं, आप टाइम से स्कूल जा रहे हैं, बच्चों को पढ़ा रहे हैं ईमानदारी से, अगर आप एक जो है वॉचमैन है, अगर आप टाइम से ड्यूटी जा रहे हैं, अगर निभा रहे हैं ड्यूटी, तो वह आपका धर्म हो गया।
धर्म की एक विस्तृत परिभाषा होती है, यहाँ आप निश्चित तौर पे उसे किसी एक दायरे में मत बांधिए। तो अगर आप धर्म कर रहे हैं तो पाप नहीं होगा, आपसे पाप नहीं रहता। उसके अलावा एक लास्ट वाली बहुत महत्वपूर्ण बात है, कह रहे हैं मौन रहने से कलह नहीं होता। ठीक है, परिस्थितियां कभी-कभी होती हैं कि आपको मुखर होने के लिए बाध्य कर देती हैं, या फिर कभी-कभी होता है कि आप चुप रहना चाहते हैं लेकिन आप चुप नहीं रह पाते, भावावेश में आकर कुछ बात बोल देते हैं और उसकी वजह से बातें बहुत बढ़ जाती हैं, बात का बतंगड़ हो जाता है। इसलिए कह रहे हैं कि मौन अगर आप रहने का प्रयत्न करें, अगर मौन रहने का आप अभ्यास करें तो जीवन में बहुत सारी ऐसी परिस्थितियां होंगी जहां टकराहट की स्थिति तो आएगी, लेकिन आप उस टकराहट के हिस्सेदार नहीं बनेंगे। इसलिए मौन रहना एक जीवन का कहा जाए तो बहुत ही शानदार प्रयत्न होगा यदि आप उसे लाइफ में अपनाते हैं। तो चलिए, यह तो हमारा रहा आपका सुभाषितान रहा। अब देखते हैं हम अपने पहले प्रश्न की। पहला प्रश्न हमारा क्या कह रहा है, सुनिए, आपने खाना खा लिया हो तो सो जाइए ना। ये कहा जा रहा है, मान लीजिए कि किसी की पत्नी है और उनसे कह रही है कि सुनिए, आपने खाना खा लिया हो तो सो जाइए ना। अब इसमें पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित वाक्य में रेखांकित पदबंध का नाम चिन्हित करिए। प्रश्न फिर से यहाँ अधूरा लिख गया था। और एक चीज यहाँ आपको एक दो प्रश्न ऐसे मिलेंगे जो रिपीटेड प्रश्न है, पिछली कक्षा के रिपीटेड आ गए हैं, तो उनको आप समझते चलें, कोई खास इससे असुविधा आपको नहीं होनी चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पूरा प्रश्न लिखा जाएगा निम्नलिखित, ठीक है, निम्नलिखित वाक्य में, निम्नलिखित वाक्य में रेखांकित, अभी मैं रेखांकित कर दूंगा, रेखांकित पदबंध का, पदबंध का नाम चिन्हित कीजिए। उसके बाद यहां आ गया, तो यहां पे थोड़ा सा हम देखिए प्रयास करते हैं कि इसे पहले साफ कर देते हैं, जिससे कि रेखांकित करने में थोड़ी सी आसानी होगी। तो यहां सुनिए, खाना खा लिया हो, ठीक है, खाना खा लिया हो तो, खाना खा लिया हो तो, ठीक है, यह हमारा रेखांकित पद है। थोड़ा सा पेन कभी-कभी गड़बड़ हो जाती है इसकी, ठीक है। आपने खाना खा लिया हो तो यह रेखांकित। अब इसमें कह रहे क्या है, सर्वनाम पदबंध है, क्रिया पदबंध है, संज्ञा पदबंध है, या फिर क्रिया विशेषण पदबंध है। सही विकल्प क्या होगा हमारा? सही विकल्प यहां पर होगा हमारा यह क्रिया विशेषण पदबंध होगा, क्रिया विशेषण पदबंध होगा इस वाक्य में। चलें अगले प्रश्न की तरफ। संज्ञा अथवा सर्वनाम के जिस रूप से उसका संबंध वाक्य के किसी दूसरे शब्द के साथ प्रकाशित होता है उसे क्या कहा जाता है? उसे क्या कहा जाता है? विकृत अव्यय कहेंगे, कारक कहेंगे, या संबंध सूचक कहेंगे, या क्रिया विशेषण कहेंगे। कभी-कभी होता है क्रम गड़बड़ हो जाता है, तो आप लोग <clears throat> पढ़ता रहता हूं, ध्यान दिया करें स्क्रीन पे। तो यहां क्या होगा, संज्ञा अथवा सर्वनाम के जिस रूप से उसका संबंध वाक्य, चलिए इसको समझ लेते हैं क्योंकि जैसा कि आप जानते हैं हम एक्सप्लेन करके चीजों को बताते हैं। तो संज्ञा अथवा सर्वनाम संज्ञा अथवा सर्वनाम के जिस रूप से, जिस रूप से उसका, जिस रूप से उसका संबंध, संबंध वाक्य के किसी दूसरे शब्द, दूसरे शब्द के साथ प्रकाशित होता है उसे कारक कहते हैं। ठीक है, संज्ञा अथवा सर्वनाम के जिस रूप से उसका संबंध वाक्य के किसी दूसरे शब्द के साथ प्रकाशित होता है उसे कारक कहते हैं। ठीक है, यह रहा। तो इसका सही विकल्प हमारा क्या हो जाएगा? सही विकल्प होगा कारक, विकल्प बी यहां पर सही होगा। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। यह कौन, यह कौन सा सर्वनाम है? यह जो है कौन सा सर्वनाम है? नीचे दिए गए विकल्पों में सही विकल्प का चयन कर। निजवाचक है, निश्चयवाचक है, पुरुषवाचक है या फिर संबंधवाचक है। तो चलिए देखते हैं। जब हम बात करते हैं आप, लिखते हैं आप, तो यह क्या होता है? आप लिखते हैं तो यह निजवाचक होता है। क्या होगा यह? यह निजवाचक का उदाहरण होता है। जब हम लिखते हैं मैं या तुम, जब इस तरह से लिखते हैं तो यह क्या हो जाता है? यह पुरुषवाचक, यह का, यह क्या हो जाएगा? यह पुरुषवाचक सर्वनाम हो जाता है। और जब कहते हैं हम जो, सो, जब इस प्रकार के शब्दों का हम प्रयोग करते हैं तो क्या हो जाएगा? संबंधवाचक। क्या हो जाएगा? संबंधवाचक सर्वनाम हो जाएगा। तो यहां पर हमारा सही विकल्प क्या होगा? सही विकल्प होगा यह जो है, कह रहे हैं सही विकल्प का चयन कीजिए। तो सही विकल्प यहाँ क्या होगा? निश्चयवाचक। ठीक है, सही विकल्प यहाँ क्या होगा? निश्चयवाचक होगा। चले अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न हमारा क्या कह रहा है? निम्नलिखित में कौन सा सर्वनाम पद है? चिन्हित कीजिए। निम्न में से कौन सा सर्वनाम पद है? राधा, सुंदर और वह यहां होगा, वह लिख गया है यहां पर, वह होगा। ठीक है, वह, वह और विभीषण। सही विकल्प यहां पे क्या होगा? दिए गए शब्दों में वह सर्वनाम है, यह सर्व, राधा ये भी नहीं, ये भी नहीं, ये भी नहीं। ठीक है, ये विशेषता बता दे रहे हैं। ठीक है, संज्ञा हो गया बाकी। ठीक है, यहां पर जो वह है यही सर्वनाम है, जबकि राधा और विभीषण।
राधा और विभीषण दोनों क्या हो जाएंगे? दोनों संज्ञा हो जाएंगे, ठीक है, दोनों संज्ञा हो जाएंगे, वो भी आ, कौन सी संज्ञा? व्यक्तिवाचक संज्ञा। कौन से? व्यक्तिवाचक संज्ञा, ठीक है। और सुंदर तो क्या हो जाएगा? सुंदर यहां भी विशेषण हो जाएगा। सुंदर क्या हो गया? विशेषण हो गया, ठीक है। तो इस प्रकार से हमारा विकल्प सही हो गया बी। वह को, हमारा वाक्य को किस कारक की विभक्ति निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन कीजिए। को किसका है? कर्ता ने कर्म को चिन्हकरण से जान, संप्रदान हित के लिए, अपादान से मान, काके की संबंध है, में पर अधिकरण, संबोधन है भोर, ये विभक्ति के चिन्ह ये होता है। तो यहाँ कह रहे हैं को, को किसका है? को जो है यह कर्म कारक, ठीक है, क्या है इसका? कर्म कारक। तो आपका उत्तर मिल गया होगा, ठीक है। जबकि का, के, की, रा, री, रे, ये दोनों क्या हो जाएंगे? संबंध कारक। किसके? संबंध कारक के उदाहरण है। और जो से होता है अलगाव के अर्थ में, ठीक है, अलगाव के अर्थ में से दो होता है एक साथ के अर्थ में करण कारक, यह अलगाव के अर्थ में क्या हो जाए? अपादान होगा यह, ठीक है, अपादान, और से साथ वाला करण हो जाएगा, ठीक है। और ने, ने क्या हो जाता? कर्ता, कर्ता ने, तो क्या हो गया? ये कर्ता हो गया। कर्ता भी देख लिया, अपादान, संबंध देख लिया और कर्म देख लिया, सारे हो गए यहां पर। चले आगे बढ़ते हैं। hindi में शब्दों का लिंग निर्धारण के आधार पर होता है। निम्नलिखित विकल्पों में से सही विकल्प का चयन। hindi में शब्दों का लिंग निर्धारण किसके आधार पर होता है? कह रहे हैं लिंग निर्धारण किसके आधार पर होता है? संज्ञा के आधार पर, विशेषण के आधार पर, क्रिया के आधार पर या फिर सर्वनाम के आधार पर। सही क्या होता है? hindi में शब्दों का लिंग निर्धारण, शब्दों का लिंग निर्धारण संज्ञा के आधार पर होता है, संज्ञा के आधार पर होता है, जबकि विशेषण, क्रिया तथा सर्वनाम तीनों यहां असंगत हैं, तीनों यहां उचित नहीं है। तो लिंग निर्धारण किसके आधार पर किया जाता है? संज्ञा के आधार पर, ठीक है, सही विकल्प हमारा यही होगा। चलें अगला, कौन सर्वनाम का गुणवाचक शब्द दिए गए विकल्पों में से चिन्हित कीजिए। कौन सर्वनाम का गुणवाचक शब्द, कौन सर्वनाम का गुणवाचक शब्द दिए गए विकल्पों में से चिन्हित करना है, ठीक है। कितने, कैसा, कितना, किस। सही विकल्प यहाँ क्या होगा? सही विकल्प कौन का सर्वनाम गुण कैसा, ठीक है, क्या होगा? कैसा। कौन सर्वनाम का गुणवाचक शब्द कैसा है, जबकि यहाँ जो कितना है, कितने हैं या किस है, तीनों यहाँ इसके हिसाब से असंगत है। रहीम किस तरह की संज्ञा है, नीचे दिए गए विकल्पों में सही विकल्प का चयन करना है। रहीम किस तरह की संज्ञा है? जातिवाचक नहीं है, भाववाचक भी नहीं है, गुणदशा इत्यादि का बोध नहीं हो रहा, समूह का भी नहीं बोध, समूहवाचक। सही विकल्प क्या है? व्यक्तिवाचक, ठीक है। किसी वस्तु, किसी वस्तु, स्थान तथा व्यक्ति के नाम से केवल उसी का, उसी एक का बोध हो तो उसे व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं, ठीक है। किसी वस्तु, स्थान तथा व्यक्ति के नाम से केवल उसी का, उसी एक का, जब हम मान लो सौ लोग खड़े हैं, हमने कहा रहीम इधर आओ, तो जिसका नाम रहीम रहेगा वही आएगा, बाकी लोगों से तो कोई मतलब नहीं है, ठीक है। तो इसलिए यह क्या हो जाता है, इसे हम व्यक्तिवाचक संज्ञा कह देते हैं। वह तो घर डॉट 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 बैठा है। उपयुक्त वाक्य में रिक्त स्थान की पूर्ति के लिए उपयुक्त अव्यय और उसका भेद होगा, इनमें से कौन सा उस स्थान को फिल करेगा? तो वह तो घर के बाहर बैठा है, घर, वह तो घर में अधिकरण कारक, के सामने समुच्चय बोधक, के भीतर संबंध बोधक। सही विकल्प यहाँ क्या होगा? सही विकल्प होगा विकल्प डी, ठीक है, सही विकल्प यहाँ पर डी होगा। दिए गए रिक्त स्थान में संबंध बोधक अव्यय के, के भीतर भरा जाएगा, के भीतर, यहाँ हम लिखे घर के भीतर। पूर्ण वाक्य होगा वह तो घर के भीतर बैठा था, शेष अन्य यहाँ पर गलत होंगे। रेखांकित पद का कारक पहचान कर सही विकल्प का चुने, चुनाव करें, ठीक है। उसने अपने मित्र को, ध्यान रखिएगा इस वाक्य में जो रेखांकित, मित्र को दो पुस्तकें दी, ठीक है, मित्र को दो पुस्तकें दी। अब यहां ध्यान देने वाली बात है, जहां पर किसी को कुछ दिया जाता है, जहां पर किसी को कुछ दिया जाता है वहां को विभक्ति संप्रदान, संप्रदान का प्रयोग होता है। अतः इस वाक्य में संप्रदान होगा, बाकी सभी यहां गलत हो जाएंगे। आप वहां मत जाइए, यहां मत में आप ध्यान दीजिए अंडरलाइन है, मत जाइए रेखांकित पद का पद परिचय होगा। रेखांकित पद का पद परिचय क्या होगा? देखिए, निषेधवाचक अव्यय, निपात, रीतिवाचक क्रिया विशेषण जाइए क्रिया विशेषण, स्थानवाचक क्रिया विशेषण जाइए क्रिया विशेषण। तो सही विकल्प इसका क्या होगा? सही विकल्प होगा ए, विकल्प ए। ठीक है, निषेधवाचक अव्यय। आप वहां मत जाइए, जो नकारने का यहाँ शब्द है यह जो है निषेधवाचक अव्यय का उदाहरण है। किस वाक्य में विधेय विशेषण है? विधेय विशेषण इसमें सुशीला बढ़िया काम करती है, पके फल ही प्रयोग में लाने चाहिए, सभी को नीली छतरी चाहिए, मेहुल का घर आलीशान है। सही विकल्प इसका क्या होगा? चलिए देखते हैं, पहले थोड़ा सा एग्जाम्पल परिभाषा समझ लें। वे विशेषण, वे विशेषण जो विशेष विशेषण जो विशेष से पूर्व आते हैं उन्हें विशेषण तथा जो विशेष्य के बाद आते हैं उन्हें विधेय विशेषण कहते हैं। ठीक, आशा करता हूं ये आप चीज समझ गए होंगे इस बात को। तो मेहुल का घर आलीशान है, घर कैसा है? आलीशान। घर की यह विशेषण घर का बताया जा रहा है। इससे पहले आप देखिए तो छतरी कैसी है? नीली है। ठीक है, पके फल ही, फल कैसा है? पका हुआ। सुशील बढ़िया काम कर, सुशीला बढ़िया कैसा काम करती है? बढ़िया। ठीक है, यहाँ विधेय पूछा जा रहा है, विधेय विशेषण का बात। ठीक है, पुरस्कार पाने वालों में कुछ हमारे विद्यालय के छात्र हैं। पुरस्कार पाने वालों में, तो यहाँ अंडरलाइन का रेखांकित पद कौन सा है? पुरस्कार पाने वालों में। ठीक है, चलें थोड़ा सा हम्म अंडरलाइन कितना है? पुरस्कार पाने वालों में, बस इतना अंडरलाइन है। ठीक, कह रहे रेखांकित पदबंध क्या है? संज्ञा है, विशेषण है, क्रिया है, क्रिया विशेषण है। सही विकल्प इसका क्या होगा? कह रहे हैं पुरस्कार पाने वाले। ठीक है, रेखांकित पद क्या है ये? ये संज्ञा पदबंध है। ठीक है, संज्ञा पदबंध होगा। ठीक है, जबकि क्रिया विशेषण ये सारी चीजें ये यहाँ उचित नहीं है। ठीक है।
चले, उसने टेढ़ी चाल चली वाक्य में कौन सा कारक है? नीचे दिए गए विकल्पों में सही विकल्प का चयन करना है। उसने टेढ़ी चाल चली, ठीक है, तो क्या होगा? उसने टेढ़ी चाल चली में कौन सा कारक? संबंध कारक, अधिकरण कारक, कर्म कारक, कर्ता कारक। सही विकल्प क्या होगा? सही विकल्प डी होगा, कर्ता कारक। सही विकल्प कर्ता कारक। कर्ता कारक चिन्ह ने है, का के की संबंध कारक है, जबकि कर्म को, ठीक है, जबकि को कर्म कारक हो गया, मे पै पर अधिकरण हो गया, ये सब चिन्ह परसर्ग हो गए। सही विकल्प है। अच्छा देखिए, अगर आप नए हैं चैनल पे, मान लीजिए है वीडियो हमारी नहीं देख रहे हैं, तो परेशान मत होइएगा, इससे पहले दो तीन वीडियो में बेहतर एक्सप्लेनेशन दिया गया है। यहाँ पर एक्सप्लेनेशन इसलिए भी नहीं दिया गया है, वीडियो लास्ट है और बाकी पहले हमने बहुत सारे वीडियो में दे रखा है। ने किस कारक की विभक्ति, सही विकल्प चुनिए। ने किस कारक की विभक्ति है? अभी थोड़ी देर पहले बताया, कर्ता ने, संबंध का के की, का के की रा रे री, कर्ता ने, अरे बाप रे, कर, कर्म को होगा, देखिए गलती यहाँ होगी, कर्म को कर्ता ने, अधिकरण में पै पर, में पै पर अधिकरण, ठीक है, ये हो गया, ठीक है, में पै पर अधिकरण। चलें अगला प्रश्न है हमारा, निम्न मेरी लड़की कौन है वाक्य में कौन सा कारक है? नीचे दिए गए विकल्पों में सही विकल्प का चयन करना। मेरी लड़की कौन है पूछ रहा है कोई, ठीक, मेरी लड़की कौन है, सही विकल्प बताइए। संबंध कारक, अधिकरण कारक, संप्रदान या कर्ता। तो यहां क्या होगा? रा री रे याद आ रहा है, क्या यहां सही विकल्प होगा? सही विकल्प संबंध कारक, मेरी, मेरी, ठीक है, तो यहाँ क्या होगा? सही विकल्प होगा जो है यहाँ पर संबंध कारक होने वाला है। तो दोस्तों आज की यह वीडियो हमारी यहीं समाप्त हो रही है। आशा करता हूं आपको पसंद आई होगी। कल जो वीडियो आने वाली है बड़ी शानदार होने वाली है, धांसू होने वाली। कारक, कारक से संबंधित जितने प्रश्न आए हैं या जितने आने की संभावना है सब पर चर्चा कर लेंगे एक ही वीडियो में, और एक ही वीडियो में कारक से संबंधित सारे प्रश्नों को निपटा दिया जाएगा। ठीक, आशा करता हूं पसंद आएगी और काफी लाभप्रद भी होगी। तो अगर यहां तक आपको लगा हो कि ये वीडियो आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण हो सकती है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बाकी दोस्तों को भी भेज दीजिए जिन्हें लगता है कि यह वीडियो चाहिए उन्हें या उनके लिए काफ़ी फायदेमंद होने वाली। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए ढेर सारा धन्यवाद और शुभकामनाएं।